ये 25 एकड़ कवर करने के में उनको करीबन एक आठ हज़ार तक इनकम मिलेगा per day के हिसाब से।
per day के हिसाब से।
ड्रोन से हम एक दिन में 25 से 30 एकड़ तक आराम से कर सकते हैं। ये साढ़े तीन लाख जो आप खर्च कर रहे हैं, आप छः या सात महीने में आप रिकवर कर सकते हैं।
दोस्तों, यह वीडियो कुछ अमेजिंग होने वाली है। आज हम आपको बताएंगे एग्रीकल्चरल ड्रोन्स के बारे में, कहां से आप इसे खरीद सकते हैं, कितने का ये आता है और कैसे इसे ऑपरेट करते हैं। यह एग्रीकल्चरल ड्रोन सभी किसान भाइयों के लिए फायदेमंद है। बड़े किसान भाइयों के लिए तो ये एडवांस टेक्नोलॉजी है ही है, वहीं जो छोटे किसान भाई है इसे इस्तेमाल करके रेंट पर देकर सात से आठ हजार रुपए per day वो कमाई कर सकते हैं। चलिए जानते हैं इस एग्रीकल्चरल ड्रोन के बारे में। एक बार उड़ा के दिखाइए सर, चलाते कैसे हैं इसे और क्या चीज़ होती है?
और या तो पहले हम केमिकल इसमें भरते हैं टंकी में, ये थोड़ा नीचे है एंड उसमें उसके ऊपर बैटरी बैटरी रखे हुए हैं।
जी। जी। जी।
हाँ एंड थोड़ा बहुत इसको कैलिब्रेट करना पड़ता है क्योंकि नया जगह है तो उसको जीपीएस लेने में एक मिनट टाइम लेगा।
जी।
वो कैलिब्रेशन होने के बाद हम एक प्रोसेस बताते हैं। स्टार्ट चेम्बर
जी।
खाली जैसे वीडियो गेम खेलते हैं हम उतना ही आसान है यूज़ करना।
जी। जी।
लेप लेप ही आकर इसके हाँ थोड़ा पीछे आएंगे।
जी।
सो थोड़ा बहुत सेफ्टी लेना है, थोड़ा डिस्टेंस करिए करना है।
जी। तो जैसे नॉर्मल जो ड्रोन्स हम उड़ाते हैं, जैसे हम डीजेआई का उड़ा रहे हैं, तो मेरे ख्याल से इतना ही आसान है कि
हाँ हाँ हाँ। अभी जो है वो अपने आप एक बार लिफ्ट करने के बाद अपने आप वो एक पाथ बना लेता है। और हम जो एकड़ हम ऑलरेडी जीपीएस में डाले हैं उसमें से एक एकड़ कंप्लीट करके वहाँ पे जब भी उसका पानी ख़त्म हो गया वहाँ पे एक पॉइंट बना के फिर वापस हमारे पास आ जाता है।
जी। तो इसमें ए, एक और चीज़ जाननी है, जैसे ये ज़रूरी नहीं है कि स्क्वायर हो, अलग अलग शेप हो सकती है, और ऐसा भी हो सकता है कि बीच में पेड़ हो या ये वाले स्पेसिफिक एरिया पे हमें स्प्रे नहीं करना है या कोनों पे नहीं करना है, उस चीज़ को कैसे हम इस चीज़ के अंदर हैंडल कर सकते हैं?
या या हाँ हाँ हाँ। इसमें क्या होता है ना, अभी हमारा जो लैंड है एक स्क्वायर बिट होने का ज़रूरत नहीं है, जैसे भी जिगजैग होने दीजिए, मगर हम जब सुबह जीपीएस मार्किंग लगाते हैं थोड़ा वहाँ पे एक पंद्रह मिनट हम टाइम लेते हैं और मार्किंग जो भी हमारा लैंड है वहाँ पे करते हैं और वो मार्किंग के बाहर वो नहीं जाता है।
जी। मान लीजिए अगर मेरे पास में तीन से चार या पाँच छः एकड़ लैंड है, एक बैटरी से एक एकड़ हो गया और सेम क्रॉप है जिसमें सिर्फ धान ही लगा हुआ है, अब वो एक एकड़ का होने के बाद में सेकंड एकड़ अपने आप में बैटरी जब हम चेंज करेंगे वो सेकंड एकड़ से शुरुआत करेगा जीपीएस लेके, या हमें फिर सेट करना पड़ेगा?
छः एकड़ लैंड है, हो गया, हाँ हाँ। हाँ। नहीं, जीपीएस ऑलरेडी सेट रहेगा, एक बार सेट किए बैटरी से उसका कोई लेना देना नहीं है। एक बार हम जब पानी भरने के लिए वापस आते हैं, आ जाता है, तभी हम बैटरी भी बदल लेते हैं।
जी। जी।
और बैटरी हम ज़ीरो तक ड्रेन नहीं करते हैं, थोड़ा एटी परसेंट तक यूज़ करते हैं,
जी। तो मतलब उससे आगे स्प्रे अपने आप होने लगेगा।
अपने आप हो गए होने लगेगा, क्योंकि I mean उसका फिर से जीपीएस लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है।
जी।
और इतना भी अभी आप यही लोकेशन में अगला साल भी किए तो ये जीपीएस लोकेशन एक बार लिए सेव हो जाएगा।
यहाँ पे हमारे सामने दो यहाँ पे ड्रोन है, एग्जैक्टली इनमें अंतर क्या है?
हाँ, ये एक क्वाडकॉप्टर ड्रोन है और ये हेक्साकॉप्टर बोले तो इसमें खाली आप देख देखें तो चार पंखे हैं, इसमें छः पंखे हैं, जिससे हमको आ, थोड़ा बहुत बीस तीस हज़ार का इसका ज़्यादा कॉस्ट रहेगा, मगर इसका कंट्रोल अच्छा रहेगा।
अब जैसे कोई इस पे स्प्रे कर रहा है अगर ड्रोन से, तो कितने एरिया के अंदर कितने टाइम में स्प्रे कर सकता है?
ड्रोन से हम एक दिन में 25 से 30 एकड़ तक आराम से विदाउट एनी लेबर, लेबर का ज़रूरत नहीं पड़े, हम कर सकते हैं।
जी। तो एक बार में सिंगल टाइम में जैसे बैटरी से चलता है तो कितने लीटर लेके ये उड़ सकता है?
हाँ, इसमें 10 लीटर पानी में हम आ, एक एकड़ कवर कर सकते हैं और बार बार आ, करने का ज़रूरत नहीं है।
जी।
ड्रोन क्या होता है, एक ये वो जो 10 लीटर का पानी है उसको एक मिस्ट तरह, एक फॉग के तरह आ, ये नोजल्स जो है कट कर देते हैं और वो फॉग भी अभी हमको इतना यूज़फुल रहेगा। स्प्रे होने के बाद पाँच मिनट के बाद भी बारिश हुआ है तो भी हमारा केमिकल वेस्ट नहीं जाएगा, पौधा ले लेगा।
जी। अब जैसे हम इसे स्प्रे कर रहे हैं, मान लीजिए जो आपने बताया कि कितनी देर में एक एरिया के अंदर कर सकता है इसे?
दस मिनट के अंदर we can cover one area, one acre, एक एकड़ में।
एक एकड़ में कर सकता है दस लीटर में, जिसमें पानी भी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है।
हाँ हाँ हाँ।
और बैटरी कितनी लेता है और कितनी बैटरी इसके साथ में आती है?
बैटरी आप एकड़ के हिसाब से देखें तो वन एंड हाफ एकड़ कवर कर सकता है एक बैटरी, और वो फिर से चार्ज होने के लिए एक आधा घंटा लगता है। और एक मिनट्स में बताना है तो 10 से 15 मिनट हमको एक बैटरी बैकअप देता है। एक
और ये कितने ऊपर उड़ता है जो, जो फसल है उससे?
हाँ, हमारा मर्जी। अभी इसको इसके साथ हमको सोयाबीन का भी स्प्रे कर सकते हैं और कोकोनट भी स्प्रे कर सकते हैं।
तो ये जैसे इतना थ्रस्ट डालता होगा ये प्रेशर बहुत, फसल ऐसा तो नहीं है कि फसल को आ, नीचे
नहीं होगा। आप आप बोल रहे हैं मतलब है कि फसल नीचे गिर जाने का नहीं होगा।
जी।
आ, अभी देखो इसका जो थ्रस्ट है, इसीलिए हम 10 लीटर आइडियल बोलते हैं, क्योंकि इससे ऊपर जो 20 लीटर का या 15 लीटर का ड्रोन होता है उसमें थ्रस्ट ज़्यादा होता है, हवा ज़्यादा निकलता है और आ, पेड़ ख़राब होने का थोड़ा बहुत चांसेस होता है।
उसमें थ्रस्ट ज़्यादा होगा।
मगर इसमें जो है ये आ, किसी भी स्टेज में आ, आप यूज़ कर सकते हैं और पेड़ ख़राब नहीं होने का।
जी। और मतलब कि थ्रस्ट से जितना भी फोग है वो नीचे ही जाएगा।
फोग नहीं है। अभी देखो आप पैडी का फील्ड्स है, बिगिनिंग में बहुत स्ट्रांग होते हैं और लास्ट स्टेज जब आता है थोड़ा पौधा वाटर हम आ, आ, निकाल देते हैं, बाद में उसके सीड निकलने के बाद वो थोड़ा हेवी हो जाता है, मगर तब भी ये उसको डिस्टर्ब नहीं करता है।
जैसे अगर स्प्रे मशीन की बात करें वो साढ़े तीन हज़ार का है और अगर इसकी बात करें साढ़े तीन लाख का है, तो आपको ये नहीं लगता है कि ये छोटी मोटी जो चीज़ें हैं इनके कंपैरिजन में इतना महंगा कोई खरीदेगा? और साढ़े तीन लाख सिर्फ ड्रोन की हम बात कर रहे हैं।
वैसा नहीं है, जैसे आ, हम आप जो वैसे कंपेयर किए तो मैं ये बता सकता हूँ, ये साढ़े तीन लाख जो आप खर्च कर रहे हैं, आप छः या सात महीने में आप रिकवर कर सकते हैं। वो कैसे, मैं वो बताता हूँ। जैसे आप एक सौ एकड़ का मालिक होंगे या पचास या पच्चीस, आपका ये काम सौ एकड़ रहने दो, ये एक या दो दिन में ख़त्म कर देगा और बाकी के दिन आप क्या करेंगे? You can give it on rent. Rent पे आप दे सकते हैं। रेंट पे देखे तो ज़्यादातर यहाँ के लोकल्स जो है रेंट को चलाने के लिए खरीदते हैं। वो लोग आ, हर दिन 25 एकड़ तक कवर करते हैं और ये 25 एकड़ कवर करने के में उनको करीबन एक आठ हज़ार तक इनकम मिलेगा पर डे के हिसाब से।
per day के हिसाब से।
आ, आप पहले आदमी हैं आपके एरिया में ये टेक्नोलॉजी हमारे से खरीदे, ये ड्रोन हमारे खरीदे, तो हम ये देखते हैं कि आपको एक चार पाँच दिन ज़्यादा लगा के पूरा टेक्नोलॉजी हम आपको सिखा देते हैं, जिसमें आपको खाली कभी भी कुछ प्रॉब्लम हुआ आप खाली स्पेयर पार्ट्स के लिए हमको कॉल करते हैं एंड वो हम नज़दीकी शहर से लाइक इंदौर या दिल्ली या अमृतसर, वहाँ ये मेजर कैपिटल सिटीज़ से हम आपको सेंड कर देते हैं। और आप कभी भी ऐसा एक आ, इससे इसमें ज़्यादा बड़ा रिपेयर्स तो ज़्यादा नहीं आते हैं, तब भी आते हैं जब भी कम हम बाई मिस्टेक किसी पेड़ को लगा के नीचे गिरा दिए।
अगर नॉर्मली बात करें डिफरेंसेस हमें ये बताइए कि जैसे नॉर्मल स्प्रे करते हैं और हम ड्रोन से स्प्रे कर रहे हैं तो उसमें अंतर क्या है?
हाँ हाँ। मैन्युअली जब हम स्प्रे करते हैं वो बहुत डेंजरस स्प्रेइंग है।
जी।
हमारा फार्मर्स ज़्यादा थोड़ा प्रिकॉशंस नहीं लेते हैं स्प्रेइंग में, वैसे ही हम आ, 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 चले जाते हैं। ये ड्रोन स्प्रेइंग उसके लिए बहुत अच्छा रिप्लेसमेंट है। ये समझ लो एक बुलक कार्ट को एक ट्रैक्टर ने रिप्लेस किया, ये उत, उतना ही एक मैनुअल स्प्रेइंग को हम ये ड्रोन से रिप्लेस कर रहे हैं।
जी। जी।
एंड इंडियन जो कंडीशंस है इसमें ड्रोन के अलावा कुछ बेस्ट सॉल्यूशन भी नहीं है अभी तक।
जी।
I can say this is the best solution. और वो अंतर ये है कि अभी आप आ, पानी का समझ लो, आ, हम खाली इसमें दस लीटर पानी का यूज़ कर रहे हैं और वो पंद्रह लीटर टंकी हमको पहन के घूमने का, आ, जाने का और ये जो आ, पाँच मिनट,
ज़रूरत पाँच मिनट में काम हो रहा है और फिर पूरा घंटे नहीं लग रहे हैं और मेहनत कमर पे जो वजन टांग के करना पड़ रहा है वो भी हमें नहीं करना पड़ रहा।
हाँ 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 नहीं करना पड़ना है। उसके ऊपर उसके अलावा लेबर का जो प्रॉब्लम है उसका ज़रूरत नहीं है।
जी। जी।
एंड इसमें जो आ, एक दिन में 25 से 30 एकड़ का कवरेज है, अभी उसका बैटरी कैपेसिटी हमारे पास अच्छा है तो हम 50 एकड़ भी कर सकते हैं। ड्रोन इतना रफ एंड टफ हम यूज़ करते हैं, खाली बैटरी का परवाह है।
जी।
बैटरी ज़्यादा सेट है तो हम 50 एकड़ भी एक दिन में कवर कर सकते हैं। ये जो एग्रीकल्चर ड्रोन है, जैसे हम मैनुअल स्प्रे करते हैं उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, जैसे लेबर ना मिलना या स्प्रेइंग के लिए हम हम सौ से ज़्यादा लीटर पानी यूज़ करते हैं, जिसमें अभी ये दस लीटर में पानी यूजिंग से ख़त्म कर देता है। एक बार यहाँ पे ही आप केमिकल मिला दिए, बस अपने आप ये पूरा एक ट्रिप में एक एकड़ कंप्लीट करके आ जाएगा और वो करीबन पाँच मिनट में ये काम कर देगा।
तो दोस्तों, हमने एग्रीकल्चर ड्रोन के बारे में आपको सभी जानकारी दी। अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए, जैसे कि इसे कहाँ से खरीदना है या इसकी सर्विसेज आपको कैसे लेनी है, उसके लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर यह वीडियो हम समाप्त करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान।